ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्।
देवतुल्य माँ शक्ति। आज स्वाध्याय चिंतन क्रमांक एट थ्री टू, दिन बृहस्पतिवार, तारीख 11 जनवरी 2024। और आज हमारे बीच में आदरणीय श्री Vageesh Sharma जी, जो Advocate Supreme Court हैं। आज आपका जो विषय है वो है आस और विश्वास के 10 सूत्र। और ज्यादा समय ले लेते आदरणीय Vageesh Sharma जी से निवेदन करते हैं कि आपका उद्बोधन जारी करें। आदरणीय वागीश जी।
धन्यवाद अरविंद भाई साहब। और सर्वप्रथम माँ गायत्री का आराधन। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। जय माँ। नववर्ष का ये आगाज हो चुका है। नव वर्ष में ये उद्बोधन है आज। हम काफी लोगों को हम नहीं जानते जिंदगी में, काफी लोगों से हमारे हम फिजिकली नहीं जानते, किसी को हम सामाजिक रूप से नहीं जानते, लेकिन फिर भी ऊपर नीचे हम सब हैं एक सब लोग। हम चाहते हैं कि नए साल में आप अपने परिजनों या अपने आप के लिए एक शानदार रूप में आप प्रेजेंट रहें, लेकिन उसके लिए आपको यह समझना पड़ेगा कि इस साल में आप ऐसी किन किन चीजों को अपने साथ रखें, बनाए रखें जो आपके लिए बेहतर हो, और किन चीजों को हम छोड़ दें जिससे कि हमारा जो आने वाला जीवन है वो हमारा बहुत अच्छा और सकारात्मक है। और ये इसलिए भी जरूरी है कि, कि नए साल में हम हर एक कोई चाहता है कि मेरी खुशियों में बढ़ोतरी हो और हम इस समाज को, दुनिया को, देश को, परिवार को और अच्छे ढंग से समझ सके और उनके लिए अपने कुछ नए रूप में आ सके। नववर्ष में आपके कुछ सपने होंगे, इरादे होंगे, कुछ भी हो सकते हैं, लेकिन ये नया साल कैसा जाएगा ये आपकी रोजमर्रा की मानसिक स्थिति पर भी निर्भर करता है। असल में व्यक्ति सब कुछ हासिल करने के बाद भी, असल जीवन में सब कुछ हासिल करने के बाद भी कई बार बहुत हताश और निराश महसूस करता है।
और किसी किसी को हम देखते हैं कि छोटी छोटी चीजों से भी उसको बहुत खुशियां मिलती हैं, अपार खुशियां मिलती हैं और निर्मल आनंद की प्राप्ति हो जाती है। दूसरे शब्दों में यदि हम कहें तो आपकी सोच, आपकी मान्यताएं और आपका अपने आप के प्रति जो नजरिया है वही आपके जीवन को बनाता है या बिगाड़ता है। इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए भी कुछ दिन पूर्व मैंने एक आर्टिकल पढ़ा था, आस और विश्वास के दस सूत्र, और उसी के आधार पर ऐसी सूची बनाई जाए जिसकी मदद से हम अपना नया साल अच्छा या आने वाला समय हम अच्छा व्यतीत करें। तो चलिए अब आगे चलते हैं इस परिप्रेक्ष्य में। आस और विश्वास के दस सूत्र। पहला सूत्र यदि हम देखें तो वो है सजगता का अभ्यास। जब हम हर समय इधर उधर भागते रहते हैं तो हम बहुत सारी चीजों पर ध्यान नहीं दे पाते जो कि बहुत जरूरी होती है। और इन आपाधापी के जीवन में आ, हमारे जो जीवन के वो कुछ महत्वपूर्ण क्षण हैं, जो खूबसूरत क्षण है, वो खो जाते हैं, जिन्हें हमें वास्तव में जीना चाहिए था। उन क्षणों को हमें भरपूर जीना चाहिए था। और इसका नतीजा क्या होता है, तमाम प्रयास और मेहनत के बावजूद हम अंदर से संतुष्ट नहीं हो पाते, हमें सुकून नहीं मिलता या संतुष्टि का अनुभव नहीं हो पाता। तब हम हैरान होकर सोचते हैं कि आखिर समय कहाँ चला गया, कहाँ चला गया ये समय। इसलिए जरूरी है कि अपनी चेतना से जुड़ने का अभ्यास किया जाए, अपने आप से सजगता का अभ्यास किया जाए, और क्योंकि ऐसा करने से जीवन की सारी भागदौड़ और व्यस्तताओं के बावजूद हम हमें शांति, प्रेम, सौहार्द, जागरूकता और सजीवता का एहसास हो जाए। अच्छा, सजगता का अर्थ अपने प्रति जागरूक रहना है। व्यक्ति को अपनी दैनिक गतिविधियां, अपने विचार और अपने कर्मों के प्रति सजग रहना चाहिए। और ऐसा आप तभी कर सकते हैं जब आप ये जानते हो कि हमारा संपूर्ण व्यक्तित्व क्या है, हम अपने संपूर्ण व्यक्तित्व को पहचानते हो और इसके अंदर हमें गहरी अभिरुचि रखते हो। नेचुरली हम किसी भी चीज के अंदर यदि हमारी रुचि होगी तभी हम उसके प्रति आगे बढ़ेंगे। सजगता और जागरूकता व्यक्ति के दो भीतरी चीजें हैं जो न सिर्फ जीना सिखाती हैं बल्कि अच्छी तरह से जीवन जीने की कला भी सिखाती है। यदि हम जीवन को हर या जीवन के हर पल को हम सजगता के साथ जिएंगे तो जीवन में असीम आनंद आएगा। और हर एक इंसान आप देखते हैं कि अपने जीवन में या अपने आसपास होने वाली समस्त घटनाओं के प्रति बेहद सजग रहने की कोशिश करता है। आज हम जब बच्चों के लिए आजकल के वर्तमान काल में आप देखिए जो बच्चे हैं वो आसपास के जो माहौल है उससे बहुत के बारे में बहुत कंसर्न होते हैं, बहुत सजग रहते हैं। आजकल जो टीचर हो या प्रीचर हो उनके लिए भी सजग रहना बहुत आवश्यक है, क्योंकि जो अपडेशन है, अपडेटेश, अपडेट जो है आजकल का, वो बहुत जल्दी हो जाता है। और न केवल बाहरी स्वरूप बल्कि आत्म जागरूकता भी बहुत जरूरी है, क्योंकि आत्म जागरूकता का जो पहला शब्द है आत्मा, मतलब मीन्स आत्मा। जब हमें आत्मा के बारे में हम थोड़ा बहुत भी जान लेंगे, आपने देखा गीता में कहा गया कि आत्मा अजर अमर और अविनाशी है, जबकि इससे का जो रिवर्स है वो हमारा शरीर है, वो विनाशी है। मगर शरीर और आत्मा को कई बार अपन एक ही समझ लेते हैं और वहीं पर हमारे साथ ये गड़बड़ हो जाती है। तो इसलिए हमें सजगता का अभ्यास बनाए रहना चाहिए, क्योंकि जो चीज शरीर में हमारे अंदर विद्यमान है, यदि हम उसका एहसास रखेंगे, उसको महसूस करेंगे, तो निश्चित रूप से हम सुकून अनुभव करेंगे। क्योंकि जो खोने वाली चीज है, शरीर है, एक दिन समाप्त हो जाने वाले वस्तु है, इसलिए उसके खोने का हमें हमेशा भय बना रहेगा। जबकि जब उसके उलट जो शक्तिशाली आत्मा है वो हमारे शरीर को एक तरह से हमारी कार को चलाने वाला ड्राइवर है, और इसे हम भले ही नग्न आंखों से नहीं देख सकते, लेकिन इसका एहसास हम लगातार करते रहते हैं, करते रहते हैं और करते हैं। सजगता का अभ्यास चलिए हम करते हैं। इसके बाद जो दूसरा सूत्र है वो है बदलाव को स्वीकारें। यदि हमें सुकून, सुख से रहना है, जीवन में कुछ जो हमें मिल रहा है या जिस समाज में हम रह रहे हैं उसमें शांति के साथ रहना है, तो उसके लिए बदलाव को हमें स्वीकारना पड़ेगा। जीवन का अर्थ यह नहीं है कि हमारे साथ क्या हुआ, महत्व यह है, महत्वपूर्ण सबसे ज्यादा यह है कि हमने उस घटना को किस प्रकार से लिया। क्योंकि कभी-कभी बहुत ज्यादा निराशा के बीच में भी हमें रोशनी की किरण दिखाई देती है। रोशनी की ये किरण झिलमिलाती हर समय है, लेकिन यदि बहुत ज्यादा नैराश्य में रहेंगे, बहुत ज्यादा या अति उत्साह में रहेंगे तो ये दिखेगी नहीं। इसलिए बदलाव को स्वीकार करने के लिए हमें सहर्ष तैयार रहना चाहिए, या तैयार ना भी रहे तो कोशिश जरूर करनी चाहिए कि हम हर एक बदलाव को स्वीकार करते हैं।
आप देखिए, जीवन रेखा हो या हृदय रेखा, वो कभी भी सीधी नहीं चलती, क्योंकि यदि वो सीधी चलेगी तो आपका जीवन समझ लिए समाप्त है। उसमें उतार चढ़ाव आना स्वाभाविक है और यही उतार चढ़ाव आपके अच्छे वक्त और बुरे वक्त के के द्योतक हैं। बेहतर यही है कि बुरे वक्त से सबक लिया जाए और अच्छे की खोज जारी की जाए। ऐसा करने से, आगे बढ़ते रहने से हम हर एक परिस्थिति के अनुरूप अपने आप को ढालते चले जाएँगे और जब ये ढालना हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगा तब हम ना तो किसी की शिकायत करेंगे और ना ही हम उन स्थिति परिस्थितियों में अपने आप को लाचार महसूस करेंगे। क्योंकि बदलाव को स्वीकार करना हमारे लिए जरूरी है, क्योंकि बदलाव के विरोध में जाना हमारे लिए नुकसानदेह है। उदाहरण के तौर पर यदि मौसम के बदलाव के साथ साथ हम अपने रहन सहन को नहीं बदलेंगे तो हम शारीरिक रूप से भी और सामाजिक रूप से भी हम उससे पीछे रह जाएँगे, हमारी शारीरिक मनोदशा भी बिगड़ जाएगी, बीमार रहेंगे, क्योंकि यह समय की मांग है। इसलिए चाहे वो आदमी किसी भी उम्र का आदमी हो, उसे अपने अनुरूप, समय के अनुरूप बदलाव करते रहना चाहिए। जीवन चलने का नाम, चलते रहो सुबह शाम, ये गाना आप सभी ने सुना होगा, लेकिन हकीकत भी यही, जिंदगी किसी के रोके से नहीं रुकती। बदलाव जो है वो अवश्यंभावी है, वो होके रहेगा, शाश्वत सत्य है। जिंदगी में भी आप देखिए हर पल <clears throat> कुछ ना कुछ बदलता रहता है। अब इस दौर में आप नए घर में भी जा सकते हैं, नई गाड़ी भी खरीद सकते हैं, या आपके परिवार में कोई खुशियाँ भी, शादी विवाह भी हो सकता है, या कि नए नवागंतुक की भी आपको संभावना रहती है। नई नौकरी भी बदल सकती है, आर्थिक लाभ या धन लाभ कुछ भी आ, हो सकता है। तो ये एक स्वाभाविक प्रक्रिया है। कभी-कभी ये बदलाव अच्छे भी हो सकते हैं, कभी-कभी हमारे विरुद्ध भी। इसलिए यदि आप इनके साथ नहीं चलेंगे तो, या इसे हम रोकने की कोशिश करेंगे तो हमारे प्रयास निष्फल हो जाएँगे। इसलिए हमको तय मानिए हर बदलाव के साथ साथ अपने आप को ढालने के लिए सकारात्मक रूप से सोचना चाहिए। सामान्यतः लोग बदलाव से डरते हैं, ये एक मानवीय आदत का हिस्सा भी है। एक्चुअली लोगों को डर होता है कि कहीं बदलाव के कारण विपरीत परिस्थितियों में हम ना फंस जाएँ या अपना वर्तमान भी हमारा स्पॉइल ना हो जाए।
सर, तय मानिए कि किसी के भी खिलाफ लड़ने से बेहतर है कि सोच को हम सकारात्मक रखें, अपनी ऊर्जा को खामखा ना गंवाएँ। और अब मान लीजिए बदलाव आपके पक्ष में नहीं है तो भी आप अपनी ऊर्जा को गुस्से में, चिंता में, लड़ने में गंवा रहे हैं। जबकि समय वो ये है कि आप खुद में उससे लड़ने के लिए अच्छी आदतों को विकसित करें, बदलाव में अपने विकास का अवसर समझें और जो नई जो चुनौतियाँ हैं उनको फेस करने के लिए, उनसे लड़ने के लिए हम तैयार रहें। परिवर्तन तो देखिए, परिवर्तन प्रकृति का नियम है, स्वाभाविक प्रक्रिया है। इसलिए हम कहीं इन परिस्थितियों में आपस में लड़कर अपने आप को ना खत्म कर दें, इसलिए <clears throat> हमें ये सब चीजें ध्यान रखने चाहिए और बदलाव को स्वीकार करने की हमें आदत डाल लेनी चाहिए। तीसरा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है सर, वो है स्वयं पर भरोसा। स्वयं पर हमें भरोसा करना पड़ेगा। किसी भी परिस्थिति में अपनी काबिलियत पर यकीन बनाए रखें और खुद में विश्वास पैदा करें। आप किसी भी स्थिति का सामना करने के लिए पूरी तरह सक्षम है। यदि आपके अंदर ये विचार है तो आप तय मानिए ये विचार आपको बहुत बहुत हद तक एक ऐसी मनोदशा में ले जाएगा कि आप जहाँ से जीत कर ही वापस आएँगे। हालात चाहे जो भी हो, आपके भीतर उन्हें सुधार देने का हौसला और योग्यता भरपूर है, हर एक के अंदर होती है। लेकिन यह भी जरूरी है कि आप जीवन के कटु अनुभवों या संघर्षों से सबक लें, क्योंकि इससे आपका जीवन के प्रति जो नजरिया है वो बेहतर बनेगा और आप आने वाली चुनौतियों से, आने वाली विपत्तियों से घबराएँगे नहीं। ये तो फिर वो बात है ना, जब आप केवल अपनी ही नहीं दूसरों की सहायता से भी बेहतर ढंग से कर पाते हैं, क्योंकि यदि आप इन सब चीजों से कोप अप हो जाते हैं, इन सब चीजों से ऊपर उठ जाते हैं, तो आप न केवल अपना बल्कि अपने आसपास के लोगों को भी अपनी सहायता से बेहतर ढंग से उन सब चीजों को करने की के लिए तैयार कर देते हैं। बेशक भविष्य किसी ने भी नहीं देखा है, लेकिन दूसरे की ओर मदद का हाथ बढ़ाने के लिए आपको तैयार रहना चाहिए। और अब ये भरोसा रखें कि वर्तमान आपके हाथ में है, इसे तो आप संवार ही लेंगे। भविष्य का किसने देखा है भविष्य? आप खुद पर भरोसा रखें। हम जब खुद पर भरोसा रखते हैं तो भरोसा करने के लिए कुछ खास करने की जरूरत नहीं रहती, बस खुद को, खुद की खूबियों को, खुद की कमियों और क्षमताओं को ईमानदारी से समझने या स्वीकार करने की आवश्यकता होती है। और इससे हमें यह भी पता चल जाता है कि कि हम पर जो भरोसा किया जा रहा है, हम उस भरोसे के करने के लायक हैं या नहीं है, या अच्छा निर्णय लेने <clears throat> फैक्ट्स फाइंडिंग में और संघर्षों पर काबू करने के लिए हमारी जो क्षमताएँ हैं, हमारे जो निर्णय हैं, हम उनको सही उपयोग कर सकते हैं या नहीं कर सकते। देखिए, जो हम पर भरोसा कर रहा है वो हम पर तभी तक भरोसा करेगा यदि जब तक उसको ये लगेगा कि इसको अपने आप पे भरोसा है। तो एक सिंपल सी बात है सर, आप अपने किए हुए काम, अपने लिए हुए जजमेंट पर सवाल ना उठाएँ, <clears throat> खुद पर भरोसा रखें, क्योंकि अगली इस तरह से यदि आप अगली बार कोई विकल्प चुनेंगे ना, तो उस पर आपको किसी भी रूप में, किसी भी ढंग से खुद को कोसने या खुद के फायदा होने नुकसान होने के बारे में या अपनी गलती के बारे में नहीं सोचेंगे, क्योंकि खुद पर भरोसा करना एक आपके आत्मविश्वास का भी निर्माण करेगा, जिससे कि आपके लिए आगे से निर्णय लेना और अपने तनाव के स्तर को कम करना बहुत आसान हो जाएगा। हर चीज को नियंत्रण करने के बजाय आप अपने डर के मामले में भगवान पर भरोसा करना चाहिए। देखिए, अभी पिछले किसी एक आर्टिकल में था कि भगवान, जब आपको हर तरफ सारे दरवाजे बंद हो जाते हैं तो आपको केवल एक भगवान का दरवाजा नजर आता है। आपको कहना है कि हे भगवान, आप जानते हैं कि मैं इस डर से संघर्ष करता हूं, लेकिन फिर भी मैं आपके भरोसे पर यह सब करना चाहता हूं। मैं आपको अपनी आंतरिक दुनिया में आमंत्रित करने जा रहा हूं भगवान, और आपसे अनुरोध करता हूं कि आप मुझे शांति महसूस करने में मदद करें। सच्ची आजादी के साथ और नियंत्रण छोड़ने के साथ यदि आपने छोड़ दिया, सब कुछ ईश्वर के ऊपर छोड़ दिया, तो तय मानिए कि ईश्वर आपके वचन को सुनेगा, पढ़ेगा और निश्चित उसका रिजल्ट आपको देगा। हम एक मजबूत आश्वस्त विश्वास का अनुभव कर सकेंगे और उससे हम जो जीने के बजाय, डर में जीने के बजाय, हम ईश्वर पर भरोसा करके उसको आराम से किसी भी स्थिति परिस्थिति से पार पा लेंगे। अगर आपको डर लगता है, किसी चीज का डर है, या खुद को बार-बार किसी ना किसी भय के आपके अंदर एक भावना आती रहती है, तो आप याद, खुद को याद दिलाते रहें कि ये सब कुछ अच्छे के लिए होता है। जो हो रहा है वो भी अच्छा हो रहा है, जो हुआ वो भी अच्छा हुआ, जो होगा वो भी अच्छा होगा। इससे आपका मनोबल भी बढ़ेगा, आपका मन का विश्वास भी पक्का होगा और अपनी दिनचर्या के अंदर आप इन सब चीजों को, सकारात्मक सोच को अपना एक ध्येय बना लें, ध्यान बनाएं और नियमित रूप से इस चीज का अभ्यास करें। और आप तय मानिए, इनसे आप निश्चित रूप से अपनी हर एक स्थिति से आगे बढ़ जाएं।
चौथा जो इसका सूत्र है वो है आलस्य नहीं है आराम। बहुत से सोचते हैं कि यदि कोई आराम कर रहा है तो इसका मतलब वो आलसी नहीं। लगातार भागते रहना रोमांच पैदा करता है और महसूस होता है कि आप सब कुछ हासिल कर सकते हैं, लिहाजा आप बिना रुके भागते चले जा रहे हैं, भागते चले जा रहे हैं, भागते चले जा रहे हैं। लेकिन बहुत लंबे समय तक जब आप यही करते रहेंगे तो इसका विपरीत प्रभाव आपकी सेहत पर पड़ता है। इसलिए जब भी आपको थकान का अनुभव हो रहा हो या आपके सर में दर्द हो रहा हो, अपने आप को फटीक महसूस कर रहे हो, तो कुछ देर ठहरकर आराम करें। आराम जरूर करें, क्योंकि आराम की जो इच्छा यदि आपके अंदर आ रही है तो इसका अर्थ ये नहीं है कि आप आलसी होते जा रहे हैं। कभी कभार ये आराम हमारे शरीर का संकेत है, होता है। ये शरीर का एक बॉडी अपने आप कई बार आपको सिग्नल देती है कि अब थोड़ा रुक जाना चाहिए, क्योंकि बॉडी को उस समय आराम की जरूरत होती है। हमारा शरीर बहुत व्यस्त रहता है। मनुष्य के रूप में हम सभी को आराम की आवश्यकता होती है। हमारी शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य दोनों के लिए यह महत्वपूर्ण है कि हमारे पास नियमित रूप से धीमी गति से करने वाले आराम के दिन, क्योंकि हमें शारीरिक, मानसिक और सामाजिक रूप से अपडेट रहने के लिए, अलर्ट रहने के लिए, सही रहने के लिए ये सब बहुत जरूरी चीजें हैं। कभी-कभी ये धीमे दिनों में, हफ्तों में या अधिक समय तक ये प्रक्रिया चल सकती है। कभी आपको एक दिन में, दो दिन में भी आप रिफ्रेश हो सकते हैं, कई बार हफ्ते दो हफ्ते भी हो सकते हैं। लेकिन इस रिफ्रेशमेंट के बाद, इस रिफ्रेश होने के बाद जो आपकी ऊर्जा आएगी वो अलग थलग महसूस नहीं करेगी। आलस्य अलग-अलग लोगों को अलग-अलग तरह से महसूस कराता है और हम में से कुछ के लिए आलस्य एक लंबी अवधि का और कुछ के लिए छोटी अवधि का होता है। कुछ के लिए निराशाजनक, परेशान करने वाला हो सकता है, तो कुछ जो है व्यक्तियों के लिए ये जो आलस्य की या आराम की स्थिति है, ये भावी योजनाओं के लिए जीवन शैली या व्यक्तित्व और एक ऐसा स्थिति हमारे शरीर को या हमारी मानसिक स्थिति को ले जाती है कि जिसमें हमको ये लगता है कि yes now I can do it. और आलस्य को दूर करने में कई सारी चीजें हैं। आलस्य करते समय आप शर्मिंदगी महसूस ना करें। आलसी शब्द अपने आप में बहुत सारी अजीब सी धारणाएं लिए वो होता है और ये कई बार शर्म भी महसूस करते हैं या आदमी के अंदर अपनी आलोचना की भावना भी पैदा कर सकता है, जो हम चाहते हैं कि ऐसा ना हो। ये शर्म का एक चक्र पैदा कर देता है जिस पे ठप्पा लगता है ये तो बहुत आलसी है।
और ये शब्द कई बार बहुत हतोत्साहित भी करते हैं। अपने शरीर को सक्रिय रखें। अक्सर हमें जब आलस्य महसूस होता है तो ये विश्राम या आराम या स्वास्थ्य के लिए हमें धीमा कर सकता है। अपनी ऊर्जा को किक स्टार्ट करने की अनुमति दे दी जाए, जिससे कि हम हल्के फुल्के आराम करें। और इसके लिए ज़रूरी नहीं आप एकदम उठें और दौड़ लगाने शुरू कर दें। छोटी छोटी और आसान शुरुआत करें। इससे थकान को दूर करने के लिए हमें धीरे धीरे आराम करना चाहिए। खुद को आ, एक तरह से सकारात्मक रूप से वो करने, संचार, संचारित करने के लिए अपनी प्रगति का जश्न मनाएँ और उसको समीक्षा करें कि ये जो थकान हुई है, सपोज़ आप कहीं किसी लंबी, कहीं से एक लंबे दौरे से घूम के आए हैं, किसी हिल स्टेशन से आए हैं, कोई मैच खेल के आए हैं और उसमें आपको थकान हो रही है तो आप देखें कि आपने इस मैच में या इस यात्रा में आपने क्या खा पाया, कितना पाया, कितना आनंद लिया। उसकी समीक्षा करने के लिए जब आप समय निकालेंगे तो इससे आप आंतरिक रूप से आपको इतना फ़ायदा होगा कि वो फ़ायदा आपके विकास और उद्देश्य की भावना को याद दिलाता रहेगा। और आप पूरे पूरे दिन उन पुरस्कारों के लिए तैयार हो जाएँगे जो आपको मिले हैं, मिलने वाले हैं, मिले। लेकिन ये पुरस्कार जो है, ये भोजन के या ब्रेक के रूप में ना हो। ये ना हो कि आप इसे फर्दर फर्दर और निकाल दें। अगला जो पांचवा इसका सूत्र है, वो है यथार्थ को स्वीकारें। बहुत इंपॉर्टेंट है। हम चाहते हैं कि हमेशा सबसे आगे हम रहें और जीतते रहें, लेकिन ऐसा हमेशा संभव नहीं हो सकता, किसी के साथ संभव नहीं हो सकता। आप देखते हैं अच्छे से अच्छे खिलाड़ी हो, चाहे वो गावस्कर रहे हो या तेंदुलकर रहे हो या विराट कोहली रहे हो या कोई भी रहे हो, नाइन्टीज में भी आउट होता हुआ हमने देखा। ज़रूरी नहीं है कि आप हर मैच में ही सेंचुरी बना दें या हर मैच में ही पाँच विकेट। इसलिए सबसे आगे रहने की कोशिश आप करते रहें, लेकिन जीत हासिल करते रहें, लेकिन ऐसा हमेशा संभव नहीं होता। इस वास्तविकता को आपको स्वीकारना पड़ेगा। असल में कभी कभी रुककर जीवन के प्रति चिंतन करने की भी ज़रूरत पड़ती है। और वो जो समय होता है ना, अकेलेपन का एहसास हमें हमारे अंदर भर देता है और इसी यथार्थ को हमें स्वीकार करना ज़रूर। इसलिए ये जो वर्ष आया है, अब आने वाला वर्ष है, आने वाला समय है, इसमें हमेशा खुद को आगे बढ़ते रहने का सुझाव देने की बजाय अपने वर्तमान को स्वीकारें, इसको स्वीकारने सीखें, ताकि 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 हम आगे से सही दिशा में आगे बढ़ें। यथार्थ का अर्थ एक सर्वमान्य है, व्यवस्थित रूप से या व्यवस्थित ज्ञान जो है व्यवस्थित ज्ञान का रूप जो है वही यथार्थ ज्ञान, जिसके होने की संभावना सर्वाधिक है वही यथार्थ है। लोग यथार्थ को स्वीकार करने से कई बार इसलिए भी डरते हैं क्योंकि वो एक दिखावे या आडंबरपूर्ण माहौल में रहने के आदी हो चुके होते हैं। वो अपने उस तथाकथित सुरक्षित क्षेत्र से बाहर आने में ना उनको बड़ी झिझक महसूस होती है, क्योंकि उन्होंने अपने चारों तरफ एक ऐसा दिखावटी माहौल या शान शौकत का माहौल बनाया हुआ होता है कि या उसके जो सराउंडिंग्स हैं वो लोग उनको ऐसा उसको पंप एंड शो के साथ रखते हैं कि आदमी उनसे बाहर नहीं आना चाहता। और उसको ये लगता है कि यदि मेरी इमारत गिर गई तो और जो यथार्थ है तो वो कैसा होगा। इसलिए लोग यथार्थ को स्वीकारने से डरते हैं। जीवन को ऊपर उठाना, जीवन में की सोच को ऊपर उठाना और सुंदर से सुंदरतम बनाना मानव जीवन का लक्ष्य होता है। और जीने की कला को जानने वाले जो जीवन में वास्तव में जीवन जीने की कला जानते हैं वो यथार्थ का पूरा आनंद उठाते हैं। ये जो दुनिया है इसके गुणा भाग हमारी इच्छा से नहीं चलता, जीवन का गुणा भाग या हमारे हिसाब से नहीं चलता। जब तक चलता दिखता है तब तक वो ईश्वर की कृपा रहती है। जीवन में अनुकूलता और प्रतिकूलता ईश्वर की इच्छा से होती है, इसमें प्रत्यक्ष या परोक्ष छिपा भलाई छिपी रहती है। प्रतिकूलता स्वीकार करना सबसे बड़ी सफलता है। दोष दर्शन देखने की प्रवृत्ति को रचनात्मक बनाना जीवन का मूल उद्देश्य है, मूल तत्व है। और अपने अंदर का जो गुण है उनको प्रस्फुटित करना या बाहर निकालना और अपनी कमियों को एनालाइज करना, ये एक बहुत बड़ा ऐसा ढंग है कि जिससे हमें, जिसके बारे में हमें बहुत सोचना चाहिए। और वो हम तभी सोच पाएंगे जब हम जो हमारे सामने है, जो स्थिति परिस्थितियां हैं, उनको स्वीकार कर लें। इसलिए अपने जीवन की वास्तविकता को स्वीकारें और कभी-कभी, कभी-कभी, कभी रुक कर उसके बारे में चिंतन करें कि जो हो रहा है, अकेले में बैठकर चिंतन करें कि जो हो रहा है उसमें वास्तविकता क्या है, और जो वास्तविकता है उस पर हाइपरबोलिक ना बनकर उसे स्वीकार कर लें और तब उसके बाद फिर आगे बढ़ जाए। छठा सूत्र है सर इसका, आगे की सोचें। यथार्थ के बाद फिर आगे की सोचें। देखिए, वर्तमान में जीना महत्वपूर्ण है, लेकिन आने वाले समय के बारे में विचार करना भी उतना ही आवश्यक है।
क्योंकि ये फैसला महत्वपूर्ण है कि आपात स्थिति में आप क्या करेंगे। <clears throat> चलिए, पिछले दिनों शायद आप लोगों ने एक बार देखा था, एक बार एक कोई सैटेलाइट था, उसका कचरा आकाश वहाँ से गिरना था, अंतरिक्ष से गिरना। लोग परेशान थे, कहाँ गिरेगा, यहाँ गिरेगा, वहाँ गिरेगा। या कोई धूमकेतु है, वो पृथ्वी से टकराने वाला है। और ये माना जाता था कि भाई यदि वो पृथ्वी से टकराएगा तो पृथ्वी खत्म हो जाएगी। ऐसे में यदि आप इन सब बातों को सोचकर चिंता में डूब जाएँगे कि वो फला 26 जनवरी को तो धूमकेतु टकराएगा और उसके बाद दुनिया समाप्त हो जाएगी। आप देखिए, जिन चीज़ों के बारे में आप चिंता कर रहे हैं, उन चीज़ों के ऊपर आपका नियंत्रण ही नहीं है। और नियंत्रण की से बाहर की बातों के बारे में सोचना और अपने परिवार और प्रियजनों के साथ इस तरह की बातों को डिस्कस करना बिल्कुल बेकार। कहने का अर्थ यह है कि जो चीज़ें आपके नियंत्रण में है नहीं, उनके ऊपर अपनी ऊर्जा को खर्च मत कीजिए सर। इसके बजाय आप सकारात्मक पहलुओं पर गौर करें जो आपको आगे बढ़ने में सहायता करते हैं, आपके आसपास के माहौल को बढ़िया बनाते हैं और बेकार की चिंताएँ आपको बहुत सारी चीज़ों को, बहुत सारी बातों को करने से रोक देती हैं। वो हमें वो भी करने से रोक सक, रोक देती हैं जो हम कर सकते हैं। देखिए, भगवान जो करता है भले के लिए करता है। टाइम आता है सबका, पर टाइम पे आता है। अच्छी सोच का मतलब ये है कि दूसरों के बारे में जो आपकी मानसिकता है ना, वो आप दूसरों की खुशी या दुख को किस प्रकार से देखते हैं, इस बात पर निर्भर करता है। अच्छी सोच ना केवल सोशल साइट्स पर शेयर करने से नहीं, बल्कि real life, not in real life, real life में आपकी ज़िंदगी कैसी है, इस बात पर निर्भर करती है और ये बहुत बड़ी भूमिका निभाती है। अच्छी सोच को दूसरों के साथ शेयर करना भी एक अच्छी सोच है और अच्छा इंसान बनने के लिए बहुत बड़ी सोच है। सोच सोच के सोच को सोचो, सोच भी एक बड़ी सोच है। सोचने का अधिकार सबको है, पर सोच भी आप देखिए ना कितने प्रकार की होती है सोच। कहीं मतलबी सोच है तो कहीं ईर्ष्यालु सोच है, प्यार की सोच है तो झगड़ालू सोच है, रंगभेदी सोच है तो नस्लभेदी भी सोच है, कहीं संकीर्ण सोच है तो कहीं आतंकी सोच है। तो कहीं अच्छी सोच है, कहीं बुरी सोच है, झूठी सोच है, सच्ची सोच है। सोच में अपनी इंसानियत लाइए, ज़िंदगी में अपनी अहमियत को बनाइए, क्योंकि जैसी मनुष्य की सोच होती है वैसा ही उसका व्यक्तित्व होता है। कहा जाता है कि पाँव की मोच और खराब सोच आदमी को आगे नहीं बढ़ने देती।
तभी तो कामना की गई मेरा मन शुभ संकल्प वाला हो, मन संकल्प और विकल्प से परिपूर्ण है। उसमें आपस में पराविरोधी उत्पन्न भाव आते रहते हैं। मन में अच्छे विचार आते हैं तो बुरे भी आते हैं, बुरे विचार आते हैं तो उनमें विरोधी भावना भी आती है, क्योंकि मन में उठने वाले विचारों पर नियंत्रण करके हम मन को मनचाहा आकार दे सकते हैं। जैसा भाव वैसा ही जीवन, वैसे विचार। अच्छे विचारों का चयन कर हम जीवन को उन्नत और उन्नत बना सकते हैं, तो बुरे विचारों का चयन करके हम जीवन को उतना ही अवनति की तरफ भी ले जाते हैं। देखिए, कल्प वृक्ष मनचाही वस्तु ही नहीं देता, बल्कि आनंद का स्रोत भी है। हमारा आनंद, आनंद भी मन का एक भाव है। भौतिक सुख सुविधाओं में आनंद नहीं है। मन, यदि मन प्रसन्न नहीं है तो ये भौतिक सुख सुविधाओं में कोई आनंद नहीं है, क्योंकि भौतिक सुख सुविधाओं में आनंद यदि नहीं है तो फिर आर्थिक समृद्धि या और जो हमारी सराउंडिंग्स में जो हमारा ज्ञान है वो सब बेकार। जिस दिन मन को नियंत्रण करके या हम मन को नियंत्रित करके उसे सकारात्मकता प्रदान करना सीख जाएंगे, समझ लीजिए पारस पत्थर हमारे हाथ में आ जाए, कल्पवृक्ष बनने में हमें देर नहीं लगे, क्योंकि ये एक मनोविज्ञान है कि जो व्यक्ति जैसा सोचता है वैसा ही उसके व्यक्तित्व का निर्माण हो जाता है। तो सकारात्मक सोच के साथ मन को आप आगे बढ़ाइए और देखिएगा आप कि बहुत जल्दी बहुत जल्दी आप उसकी तरफ आगे चले जाएं। अगला हमारा जो अगला जो बिंदु है, अगला जो सूत्र है, सातवां सूत्र, वो है रखें अपनी जरूरतों का ध्यान। हम में से बहुत से लोग अपनी जरूरतों का ध्यान नहीं देते, जरूर ध्यान नहीं रखते, इसे खुदगर्जी मानते हैं या फिर इसे जरूरी नहीं समझते। पर कभी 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 खुद से यह पूछना जरूरी है कि आपकी इच्छाएं और जरूरतें हैं क्या, किन बातों से आपको खुशी मिलती है। ऐसी किसी बात का चिंतन करते समय दूसरों से तुलना नहीं करनी, ना ही जो आसपास आप टीवी में देखते हैं, अखबारों में पढ़ते हैं, बाहर रोड साइड्स पे देखते हैं, ऐसे विज्ञापनों को भी कभी अपना आधार ना बनाएं। आपकी असल जरूरतें सिर्फ आपकी अंतरात्मा बता सकती। मसलन आपको रचनात्मक होना पसंद है या प्रकृति का साथ भाता है, या आपका जीवन किन बिंदुओं पर तनाव रहित होता है, किन बिंदुओं पर तनाव में आ जाता है। ये सब जो है बातें, ये आपको आपकी इनर सेंस, जो आपकी अंतरात्मा है, वो आपको बता दी है। और एक बार ये जान लेने की के बाद कि आपकी असली बात क्या है, उसके बाद फिर आप अपनी <clears throat> इन जरूरतों को ध्यान रखना दीजिए। अब तो खुद अपनी जरूरत भी नहीं है हमको, अब तो खुद अपनी जरूरत भी नहीं है हमको, वो भी दिन थे कि कभी तेरी जरूरत हम थे। हमारे मन में यह सवाल बहुत आता है कि हमारी वास्तव में जीवन की जरूरत है क्या। देखिए, पुराने जमाने के लोग कहा करते थे रोटी कपड़ा और मकान, ये तीन जरूरत है, बेसिक है। लेकिन उसके अलावा भी वर्तमान में बहुत सारी चीजें, जरूरतें ऐसी हो गई जो जुड़ती चली गई, जैसे पानी। पानी अब सब रोटी कपड़ा और मकान के बाद पानी भी एक ऐसी जरूरत है जिसे हम कह सकते हैं कि ये कई बार कई मुद्दों पर तो खाने से भी ज्यादा जरूरी है। आत्मसम्मान, आत्मसम्मान को हम भी एक इंसान की जरूरत कह सकते हैं, क्योंकि आज के समय में हर इंसान इज्जत चाहता है। पैसा, क्या आप सोच सकते हैं कि आज के समय में बिना पैसे के रहना संभव है? अगर आप किसी भी इंसान से पूछेंगे तो बोलेगा कि बिना बिना पैसे के रहना संभव ही नहीं है, क्योंकि ये भी आजकल इंसान की बहुत बड़ी जरूरत बन चुका है। इसके बाद आता है परिवार। इंसान के लिए परिवार का होना भी बहुत जरूरी है, क्योंकि आप देख रहे हैं जिनके परिवार नहीं है उनकी क्या स्थिति है। कल हमने पूरा का पूरा एक प्रकरण नैब साहब ने इसके ऊपर दिया था कि जो एक एकाकी जीवन या फिर जो अच्छे पारिवारिक माहौल में नहीं रहते उनके साथ क्या क्या होता है। क्योंकि इंसान को अकेला रहना बिल्कुल पसंद नहीं होता। जाने अनजाने शुरुआत से ही इंसान अपने परिवार के साथ, अपने समाज के साथ जुड़ता चला जाता है, उसके बीच में रहना चाहता है। उसके बाद इंसान की शादी हो जाती है, अपने जीवन साथी के साथ रहता है, हालांकि इससे पहले वो अपने माता पिता के साथ रहता है, उसके बाद अपने बच्चों के साथ रहता है। और इंसान, <clears throat> जिस इंसान की जरूरत कम है उसका जीवन सरल होता है, और जो जिसकी जिन इंसान की जरूरतें बढ़ती चली जाएंगी उतना ही उसके जीवन फिर और जटिल होता चला जाएगा। अब आप देखिए, मोबाइल, मोबाइल आज के समान, आज के समय में ये भी एक जरूरत बन गया है, क्योंकि मोबाइल फोन के बिना आजकल इंसान रह नहीं सकता। अब मोबाइल फोन भी आप देखिए आठ दस हजार रुपए का भी है और डेढ़ दो लाख का भी है।
जबकि गोपाल दास नीरज एक युग कवि थे, उन्होंने कुछ बातें कही थी कि जितना कम सामान रहेगा उतना सफ़र आसान रहेगा। जितना कम सामान रहेगा उतना सफ़र आसान रहेगा, जितनी भारी गठरी होगी उतना तू हैरान। उससे मिलना नामुमकिन है, उससे मिलना नामुमकिन है जब तक खुद का ध्यान रहे। जब तक आप अपने आप में ही उलझे रहेंगे, जब तक आप पर ब्रह्म के बारे में सोच भी नहीं सकते। हाथ मिले और दिल ना मिले, ऐसे में नुकसान रहे। जब तक मंदिर और मस्जिद हैं, जब तक मंदिर मस्जिद के मसले हैं, जब तक मंदिर और मस्जिद है, मुश्किल में इंसान रहेगा। नीरज तू कल यहाँ ना होगा, तेरा गीत विधान। तो ये एक ऐसी बात है कि अपनी जरूरतों को ध्यान रखना हमें बहुत ज़रूरी है कि जो हमारी आवश्यक आवश्यकताएँ हैं उनको हम बिल्कुल पालन करें और जो गैर गैर आवश्यक है उनको हम अवॉइड करें। आठवां सूत्र, आठवां सूत्र आता है बेहतर बनने की हो कोशिश। आप केवल उन कामों की सूची ना बनाएँ जिन्हें आप पूरा करना चाहते हैं। आप उन कामों की सूची ना बनाएँ जिन्हें आप पूरा करना चाहते हैं, बल्कि उन बदलावों की भी सूची बनाएँ जो आपको बेहतर इंसान बना सकती हैं। हंसना, प्यार, सौहार्द, करुणा, मित्रता, प्रशंसा, माफ़ करना, सहयोग करना, शांत रहना, अशांत रहना या ईमानदारी जैसे गुण किसी भी व्यक्ति को बेहतर इंसान बनाने के लिए बहुत आवश्यक होते हैं। और जीवन की गुणवत्ता, quality of life, standard of life या सुकून की ज़िंदगी, इस बात पर निर्भर नहीं करती कि आपने क्या हासिल किया। आपके जीवन का के प्रति लोगों का नज़रिया या आपके जीवन की गुणवत्ता इस बात से के ऊपर निर्भर नहीं है कि आपने क्या हासिल किया, बल्कि वो इस बात से तय होती है कि आप इंसान कैसे। सकारात्मक सोच, अच्छा व्यवहार, ईमानदारी से काम करना, झूठ ना बोलना आदि एक अच्छे इंसान के लक्षण हैं। हालाँकि जीवन की शुरुआत में सभी एक अच्छे इंसान एक तरह के लगते हैं, लेकिन जब धीरे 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 उम्र बढ़ती है और हम उसके दुनियादारी में उनको देखते परखते हैं, तब इन सब चीज़ों को सीखते सीखते घृणा, द्वेष, अविश्वास और निंदा आदि धीरे धीरे हम सीख ही जाते हैं। लेकिन आप देखिए, जो बेहतर इंसान है वो कभी किसी की अवहेलना नहीं करेगा, हर एक किसी की आवश्यकताओं को समझेगा।
बेहतर इंसान अपने साथ साथ अपने साथ वालों को भी आगे बढ़ाने में मदद करता है। किसी को की भी सहायता करने में उसको आनंद आता है। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बेहतर इंसान आर्टिफिशियलिटी के मुकाबले प्रकृति प्रकृति से अधिक जुड़ाव रखता है। बेहतर इंसान को कलाओं से इररेस्पेक्टिव ऑफ़ एवरी कला, किसी हर एक कला के बारे में है, इन कलाओं से वो कभी नफरत नहीं करेगा, उसको उनसे प्रेम होगा। एक इंसान अनेक तरह से का, एक बेहतर इंसान का अनुसरण करने पर, अनुसरण करने वाला इंसान वो कभी नुकसान नहीं होता, क्योंकि बेहतर इंसान के अंदर दया के भाव होते हैं। वो अच्छी बातें सुनता है, अच्छी बातें कहता है, अच्छी किताबें पढ़ता है और अच्छी प्रकार से उसको हर चीज़ को दिखाता है, पढ़ाता है, लिखाता है। एक अच्छे इंसान के अंदर आप देखिए, जो आपके बेहतर बनने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आपके अंदर बुद्धि का, सुख दुख का, इच्छा का, द्वेष का, कोशिश करते रहने का, इन सब चीज़ों के धर्म, अधर्म, गंध, स्पर्श, संस्कार, इन सब चीज़ों को महसूस करने के और इनको आगे बढ़ाने के लिए जो आपकी भावनाएँ हैं वो ऐसी होनी चाहिए कि जिससे न केवल आप बल्कि पूरा समाज लाभान्वित। इसलिए आपको बेहतर बनने के लिए, बेहतर से और बेहतर बनने की कोशिश लगातार करती रहे। नौवां जो सूत्र है, आपको अपनी मानसिक सेहत, कभी कभार तमाम भागदौड़ और कोलाहल के पीछे अब उनको दरकिनार करते हुए एकांत में समय बिताएँ। तब आप खबर, मोबाइल फ़ोन, इंटरनेट, अखबार, इससे सबसे छोट छुट्टी ले लें, सोशल मीडिया से बिल्कुल दूर हो जाए। उन लोगों से भी दूरी बनाएँ जो आपके अंदर नकारात्मकता भरते हैं, जो जिनके नकारात्मकता से भरे रहते हैं। कुल मिलाकर पूरी तरह से अपनी मानसिक सेहत पर ध्यान दें, क्योंकि मन का अच्छा होना तन पर ही नहीं, जीवन के हर क्षेत्र पर आपके अच्छा प्रभाव डालता है।
मानसिक स्वास्थ्य के लक्षण हैं कि वो अपनी योग्यता और क्षमता को ना तो अधिक उत्कृष्ट और ना ही हीन समझता है। वो समझता है कि मैं क्या हूँ, मेरा लेवल क्या है। वो दूसरों की भावना को ध्यान रखता है। अन्य लोगों के प्रति उसके अंदर रुचि भी होती है और विश्वास भी होता है। वो समझता भी है सबको और दूसरों को समझाने के लिए या जो नित्य उठने वाली समस्याएँ हैं उनका सामना करने के लिए या उनका निदान करने के लिए तैयार रहता है। क्योंकि भाव, किसी भी व्यक्ति की मानसिक स्वास्थ्य का संबंध उसकी भावनात्मक, मनोवैज्ञानिक और सामाजिक मीन सोशल, इमोशनल और साइकोलॉजिकल स्थिति से जुड़ा हुआ होता है। मानसिक स्वास्थ्य से व्यक्ति को सोचने, समझने, महसूस करने और कार्य करने को अच्छी क्षमता प्रभावित होती है और इससे आदमी तनाव से उबरने और जीवन से के लिए जो जरूरी विकल्प हैं उनके चयन पर भी उसका बहुत अच्छा प्रभाव पड़ता है। और हाँ, मानसिक स्वास्थ्य जीवन के प्रत्येक चरण, बचपन हो, किशोरावस्था हो, वयस्कता हो या फिर बुढ़ापा, इनमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, क्योंकि मानसिक स्वास्थ्य से हमारा भावात्मक, मनोवैज्ञानिक और सामाजिक कल्याण शामिल होता है। और जब भी जब भी कोई व्यक्ति किसी भी तरह की मानसिक बीमारी से मुक्त होता है, तभी आप जब मानसिक रूप से वो परेशान है तो उसकी स्टेट ऑफ माइंड अलग होगी, उसका हाव भाव अलग होंगे, उसका रहन सहन अलग होगा, उसका समाज के प्रति दृष्टिकोण अलग होगा। और जब वो उससे मुक्त होगा तो उसे मानसिक रूप से स्वस्थ समझाएगा और इस मानसिक स्वास्थ्य की जो दशा होगी वो उसको एक अलग ही दिशा निर्धारित करेगी। मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति के जीवन का प्रत्येक कार्य एक निश्चित समय और स्वाभाविक ढंग से करता है। उसके रहन सहन, खान पान, सोने जागने की निश्चित आदतें बन जाती हैं और वो इन पर पूरा ध्यान देता है। मानसिक रूप से जो स्वस्थ व्यक्ति है वो सामाजिक जीवन की विभिन्न परिस्थितियों में बहुत जल्दी उनके साथ एडजस्टमेंट कर लेता है, समायोजन स्थापित कर लेता है। वो दूसरों के विचारों और समस्याओं को ठीक से समझकर उनको ठीक से निदान भी करता है और उनसे व्यवहार भी करता है। इमोशनल मैच्योरिटी उसके अंदर एक अलग ही स्तर की हो जाती है। मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति के व्यवहार में बौद्धिक परिपक्वता दिखाई पड़ती है। मानसिक दृष्टि से वो जो स्वस्थ व्यक्ति होता है वो भय, क्रोध, प्रेम, घृणा, ईर्ष्या आदि संवेगों को नियंत्रण में रखता है और उनको प्रकट करने या कहां पर कितना प्रकट करना है, कहां कितना, किस लेवल तक प्रकट करना है, इसकी उसके अंदर योग्यता हो जाती है। और इन्हीं संवेगों पर जो नियंत्रण करने में उसको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं होती।
मानसिक रूप से यदि आपका स्टैंडर्ड सही हो जाता है तो आप के अंदर आत्मविश्वास की एक अलग भावना आ जाती है और आप अपना समस्त कार्य पूर्ण आत्मविश्वास से करते हैं और उसमें सफल भी हो जाते हैं। उसके साथ साथ सेल्फ असेसमेंट या इवोल्यूशन जिसे कहते हैं हम, वो भी हम मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति बहुत अच्छी तरह से कर सकता है। वो अपने बारे में अपने आप को इवेल्युएट भी प्रॉपर कर लेता है और उसका इवेल्युएशन करने के बाद वो असेसमेंट भी कर लेता है और अपने किए हुए असेसमेंट को पे वो अपने अनुचित या उचित कार्यों को निष्पक्ष रूप से विश्लेषण कर लेता है और इससे वो उनको सहज रूप से स्वीकार भी कर लेता है। वो स्वयं अपने व्यवहार को भी सुधारने का प्रयास तभी कर सकता है। मानसिक रूप से जो सक्षम व्यक्ति है उसके टॉलरेंस और बैलेंस की भी जो पावर है ना, वो गजब हो जाती है, क्योंकि वो व्यक्ति जीवन की निराशाएँ, विपरीत परिस्थितियों का सामना करने में कष्ट का अनुभव नहीं करेगा और इन परिस्थितियों में वो मानसिक संतुलन बनाए रखेगा और धैर्य और सहनशीलता के साथ उनका सबका सामना करेगा। समाज को वो भली भांति समायोजित कर लेता है। उसके आसपास के कोई यदि कोई इम्पेशेंट तो उसको वो पेशेंसली बात करेगा, यदि कोई पेशेंट बहुत अति भावुक व्यक्ति है तो उसे उसी हिसाब से बात करेगा और इस एफिशिएंसी या सेटिस्फेक्शन के साथ वो काम करेगा कि जिससे कि लोग उससे धीरे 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 उसके साथ जुड़ते चले जाते हैं। उसके जीवन का जो दर्शन है वो बिल्कुल अलग रहेगा और इससे वो जो उसके निर्णय करने की क्षमता है वो बढ़ जाएगी। ऐसा व्यक्ति वास्तविक संसार में रहता है, ना कि काल्पनिक संसार में। उसका व्यवहार वास्तविक बातों से होता है, ना कि इच्छा और काल्पनिक भयों से होता है। उसके अंदर जो आत्मसम्मान की भावना है, आत्मविश्वास की भावना है, वो बिल्कुल जबरदस्त रहती है। और अब इसके साथ जो आखिरी इसका जो वो है, आत्मविश्वास का जो आखिरी सूत्र है, वो भी इंपॉर्टेंट है। हमेशा खुश रहना नहीं है जरूरी। जरूरी नहीं है कि आप हर समय अपने आप को खुशी महसूस करें। आप हमेशा खुशी, आशावादी ही महसूस करें, ये जरूरी नहीं। प्रसन्ना की, प्रसन्नता की तरह या खुशी की तरह तनाव और चिंता महसूस करना भी एक स्वाभाविक आ, हमारा दृष्टिकोण है। बेशक ऐसे क्षण आपके अंदर घबराहट या अकेलापन को बढ़ा दें, लेकिन अपनी इन भावनाओं को भी स्वीकार करना बहुत जरूरी है, तभी आप अपनी असहजता या आ, सहजता की तरफ बढ़ सकेंगे।
खुश रहना कई समस्याओं का समाधान हो सकता है। आपने अपने आसपास ऐसे बहुत से लोगों को देखा होगा जो सामान्यतः खुश रहते, जबकि दूसरे ऐसे भी देखे होंगे जो भीतर से तो दुखी होते हैं लेकिन अपनी बातों को दूसरों के साथ शेयर नहीं। ऐसे लोग बस अंदर ही अंदर घुटते रहते हैं और आखिर में उनका परिणाम ये होता है कि वो मानसिक रूप से किसी बड़ी बीमारी की चपेट में आ जाते हैं और उनका अंत कोई अच्छा नहीं जाता। इसलिए जरूरी है कि आप खुश रहने की कला सीखें, लेकिन साथ के साथ आप ये भी देखें यदि कोई आपके पास सामने विपत्ति है, कोई विपरीत परिस्थिति है, तो उसको भी आप कैसे उससे कोप अप होते हैं, उससे कैसे बाहर निकल के आते हैं। अपनी तुलना आप किसी से ना करें। अक्सर ऐसा होता है कि लोग अपने आप से या दूसरे से, या आप अपने बच्चों की या अपने सहपाठियों की या अपने औरों की तुलना एक दूसरे से करते हैं, कंपेयर करते हैं और खुद को या अपने बच्चे को उससे कमतर या थोड़ा बिलो स्टैंडर्ड महसूस करते हैं। ये बात आपको दुखी कर सकती है। हर इंसान में अपने अपने अंदर उसकी क्वालिटीज होती हैं, इसलिए हर एक व्यक्ति अपने आप में परिपूर्ण है। जरूरी नहीं है कि जो क्वालिटी आपके अंदर है वो दूसरे के अंदर भी हो, या आपके अंदर जो कमी है वो दूसरे के अंदर भी हो। इसलिए आपको ये बहुत जरूरी है कि आप अपने आप को, अपनी सीमाओं को समझें और हर टाइम अपने आप को खुशी शो करने का प्रयास ना करें। इसके लिए सोशल मीडिया या सोशल सर्किल है, आप उसमें भी कटौती कर सकते हैं, क्योंकि यदि आप अपने अंदर देखेंगे, अपने अंदर आत्मा को देखेंगे तो आप पाएँगे कि आप खुद ही इवेल्युएट कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और इसी तरह से आप न केवल सोशल मीडिया बल्कि आप मोबाइल का प्रयोग भी एक लिमिट तक ही करेंगे, क्योंकि यदि हम मोबाइल को बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, हर टाइम मोबाइल के हम पीछे मैनिया हो जाता है, मीनिया, तो वो भी हमें परेशान कर सकता है। इसके साथ साथ हमें अपने जो शौक है, आप देखिए सिर्फ नौकरी और घर के काम ही नहीं, बल्कि हमें उन सब चीजों के लिए भी समय निकालना चाहिए जो आपके शौक है, चाहे वो आपका गीत गाना हो, नाचना हो, बागवानी हो या फिर कोई खेल। अपने शौक को समय देना आपको जो भावात्मक संतुष्टि देता है उससे बेहतर स्टेट स्ट्रेस बस्टर कोई और नहीं।
खिलाड़ी कभी भी अपनी हार से बहुत ज़्यादा दुखी नहीं होता और जीत पर बहुत ज़्यादा प्रसन्न, क्योंकि उसने ये सब चीज़ें देखी होती हैं। इसलिए कहते हैं जो स्पोर्ट्समैन होता है वो हर स्थिति परिस्थिति में अपने आप को ढाल लेता है। चाहे उसे पता है हर टाइम हर वक्त कोई जीत नहीं सकता और हर वक्त कोई हार नहीं सकता। ये साइकिल है, ये पूरा चलता रहता है। और इसीलिए जहाँ आपको आ, खेल के साथ साथ यदि आप ध्यान, योग इस पर भी ध्यान देंगे, प्राणायाम आदि पर भी ध्यान देंगे, तो इनसे भी आपका जो मानसिक स्तर है वो इतना ऊँचा उठेगा कि आपको कई बार यदि कोई आपके कोई ऐसी स्थिति परिस्थिति विपरीत भी आएँगी तो उनमें आप अपने आप को एडजस्ट कर पाएँगे। दूसरे की मदद करें, माफ़ करना सीखें और गलतियों को सुधारने के लिए प्रति आपका सकारात्मक रुख होना चाहिए। छोटे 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 बातें होती हैं जो आपको खुशी का एहसास देती आस और विश्वास के दस सूत्रों के बारे में जो मैंने बताया, इसमें आप देखिए, विक्रमादित्य के बारे में आप सब जानते हैं। सम्राट विक्रमादित्य कोई साधारण मनुष्य तो थे नहीं, चक्रवर्ती प्रतापी थे। और विक्रमादित्य संसार के एकमात्र ऐसे व्यक्ति कहा जाता है जो सर्वगुण संपन्न थे। उनके, उनमें देवताओं और भगवानों के अवतारों से भी अधिक गुण थे, क्योंकि विक्रमादित्य को स्वयं ब्रह्मा विष्णु महेश ने भी महान बताया था। कथाओं में लिखा गया है कि त्रिदेव ब्रह्मा विष्णु महेश के बाद सबसे महान राजा विक्रमादित्य हैं और विक्रमादित्य को भी देवत्व प्राप्त हुआ था। तभी जानते हैं भगवान श्री राम में नौ तो श्री कृष्ण में सोलह गुण थे। राजा विक्रमादित्य में कहा जाता है बत्तीस गुण थे, इसलिए जो जिस सिंहासन पे वो बैठते थे सिंहासन बत्तीस ही था। और केवल इसी वजह से वो हो चुका उनके बत्तीसी में, क्योंकि उन्होंने हर गुण के साथ साथ अपने आप को एडजस्ट किया, उन्होंने हर गुण को समाहित किया। कंट्राडिक्टरी गुण भी ऐसे थे उनके अंदर जिनको वो सम्मोहित कर लेते थे, उनको अपने आप में उनको कंट्रोल कर लेते थे। तो इस विक्रमादित्य के गुण के बारे में कभी और चर्चा करेंगे। आज और विश्वास के जो दस सूत्र हैं इनके बारे में हमें आज आप लोगों ने समय दिया मुझे, और इसलिए हम अब इससे करते हैं कि नए वर्ष में हम ज़रूर ऐसा चाहेंगे कि आपके सपने इरादे कुछ भी हो, लेकिन नया साल कैसा जाएगा, ये आपकी मानसिक और शारीरिक और आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी, इनके बारे में आप अपनी मानसिक रूप से अपने आप को तैयार रखें, नकारात्मक चीजों से दूर रहें और सकारात्मकताओं, सोचों, मान्यताओं और खुद के प्रति अपने नजरिए को बनाएँ, जिससे कि जीवन में जो होता है, जो, जो भी आदमी सोचता है वैसा ही पाता है। इन्हीं सब चीजों के साथ मैं आपको एक बार फिर धन्यवाद देता हूँ कि आपने मेरे विचार सुने। धन्यवाद।
धन्यवाद आदरणीय Vageesh Sharma जी। आज आपने आस और विश्वास के दस सूत्र लिए हैं। ज़्यादातर वागीश जी ज़िंदगी जो है आस में और काश में निकल जाती है। काश ऐसा होता है या आस ऐसा होता है, क्यों? तो मैं समझता हूँ अगली बार जो है काश वर्ड रह गया उसका ज़रूर लीजिएगा, क्योंकि आज तो ले लिया आपने। ठीक है, फिर बाद में हमारे आदरणीय एन के नैब साहब दो सब धन्यवाद के देंगे। ऐसे तो कुछ भी पूछने लायक नहीं है, पर क्योंकि आप जब भी बोलते हैं स्टम्प पर बोलते हैं, सारा गूगल की नॉलेज आपके पास है।
गूगल वूगल कुछ नहीं सर, मैं तो मैंने आपको जो लोग बाद में जुड़े उन्हें बता दूँ मैं कि इस बार तो ये अभी सात तारीख को हिंदुस्तान अखबार में ये आया था, आस और विश्वास के साथ कैसे जिए नए साल में। मैंने तो उसमें से ये थोड़े बहुत पढ़ के एक ब्रीफ नोट बनाया था, उसको देख लिया था। और बाकी नोट तो नेब साहब ने भी बनाए होंगे, बाकी नेब साहब ले बैठेंगे लेके।
बाकी ये तो आपकी वो है बुद्धता, लोग तो जो है समोसे के कागज़ पर भी बोलना शुरू कर देते हैं, तो आप तो
<laughs> सही बात है।
बा, बाकी जो बा, बाकी जो आपने बागी जी शारीरिक मानसिक आध्यात्मिक तीनों रूपों के तीनों का अवस्था में आपने पूरे आज बता दी कैसे क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, सब सूत्रों में दस सूत्रों में सब कुछ आ गया।
हमारे यहाँ हम
और लेकिन आपने जो लास्ट में विक्रमादित्य के बारे में उत्सुकता पैदा कर दी, ये एक बड़ा और स्पेशल केस था।
हाँ बस चिंता मत करिए, एक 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 वो अगला एक एक जो सोपान आएगा ना वो सिंहासन बत्तीसी के ऊपर ही आ जाएगा।
तो आप हाँ तो, तो ये विक्रमादित्य के बारे में जो उत्सुकता पैदा किया है अरविंद जी नोट कर लें।
वो कौन से?
और, और बाकी तो आपने सब, सबको सबको
अरविंद जी को सब ऊप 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 अरविंद
हम्म?
सबका सारांश दे दिया आपने, सबका सारांश।
जी अरविंद जी हम सबसे ऊपर है और, और ऊपर वाला सब जानता है।
नहीं नहीं भाई साहब बिल्कुल ही ऊपर नहीं है, अगर ऊपर होते तो अब तक लेक्चर ले लिए होते। साढ़े आठ सौ लेक्चर हो आप ही लोग ले रहे हो भैया, ये आपकी विद्वता को शो करता है।
चलिए चलिए चलिए।
चलिए मेरे ख्याल से कुछ नहीं है तो आदरणीय नैब साहब दो सब धन्यवाद देते हैं।
चौधरी साहब का स्वास्थ्य कैसा है अब?
ठीक ठीक ठाक, ठीक ठीक ठीक।
चलिए चलिए। स्वास्थ्य
बहुत अच्छा, और आपकी बात सुन के और अच्छा हो गया।
सर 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 मैं मैं तब जब आप जुड़े थे ना, मैंने कि अरविंद भाई साहब से कहा कि चौधरी साहब जुड़ गए हैं, मैंने कि चलिए देखिए। जी सर जी सर
हमारे बीच में आदरणीय गोकुल मुंद्रा साहब भी है, उनके विचार सुन लो तो और अच्छा लगेगा।
जी सर जी सर जी मुंद्रा साहब।
वीडियो वीडियो है। हम्म।
प्रणाम सभी को।
आप भी कुछ हमें मार्गदर्शन दीजिएगा, आप गुरुदेव से बहुत लंबे समय जुड़े हुए हैं तो गुरुदेव की कोई बात बताइएगा।
सर प्रणाम।
हम लोगों ने तो खैर कभी गुरुदेव को नहीं देखा, और आप भी देखिएगा इस समय जो भी चीज़ चल रही है वो गुरुदेव के अकॉर्डिंग ही चल रही है, जो सूक्ष्म से अगर आप महसूस कर सकते हैं पूरे विश्व में पता जो चल रहा है।
बिल्कुल सर, और ये जितनी बातें सूत्र दिए, ये सारे के सारे सूत्र बिल्कुल जो गुरुदेव जिस चीज को चाह रहे थे, व्यवहारिक अध्यात्म, व्यवहारिक अध्यात्म की ही गुरुदेव ने ज्यादा बात करी। धर्म को तो उन्होंने सामने रखा भर था, और ये व्यवहारिक जीवन जिसको जीना नहीं आया तो वो जी के क्या करेगा। तो आज के जितने भी सूत्र थे बहुत शानदार सूत्र सब थे, और सब एक दूसरे से जुड़े हुए, कोई एक दूसरे से अलग नहीं। जैसे कि सजग होंगे तभी आप बदलाव को स्वीकार कर पाएंगे, और जब तक स्वयं पर भरोसा नहीं होगा आप कैसे बदलाव को स्वीकार करेंगे। विश्राम चिंतन का समय भी चाहिए, नहीं तो पता ही नहीं चलेगा कि किसको स्वीकारना है किसको नहीं स्वीकारना है। तो एक एक करके जितने भी सूत्र आए हैं बहुत क्रमिक तरीके से प्रस्तुत की गई, और मुझे लग रहा था कि ये तो पूरा एकदम जो एक रियल आर्ट ऑफ लिविंग पूरी की पूरी उसके अंदर लिख दी। तो बहुत बहुत धन्यवाद, और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है इस ग्रुप में आकर के, इतना एक मतलब एक जगह बैठ करके मैं बहुत सारा अध्ययन एक साथ होते चले आ रहा है, बहुत सारी किताबें पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी लगता है। <laughs> सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।
तो हमारे गुरुदेव ने कहा ना, जो चार सूत्र दिए हैं जिसमें समझदारी, ईमानदारी, जिम्मेदारी, बहादुरी, पूरी फिलोसफी आ जाती है ना उनके एक एक सूत्र के अंदर।
जी बिल्कुल।
और उन्होंने कोई विशेष नहीं किया, उन्होंने कोई कुछ नहीं करना, बस हल्का सा उलट पलट करना है, बस उलट पलट, उलट पलट में ही पूरा जीवन आ जाता है।
हम्म। गुरुदेव का एक लेक्चर था कि जीवन खिलाड़ी की तरह जिए, वो पूरा लेक्चर इस बात के इस प्रवचन में आ गया, आज के आज किस क्लास में आ गया।
हम्म। ये हमारे वागी जी हैं, सुप्रीम कोर्ट में एडवोकेट हैं, और ये इनसे किसी वक्त भी किसी विषय पर किसी समय बुलवा लो। लेकिन हमारे यहाँ कोई क्लास नहीं होती, अगर इनसे कहो क्लास ले लो तो क्लास ले लेंगे ये, मतलब इतने प्रतिभावान व्यक्ति हैं ये हमारे।
<laughs> बिल्कुल सही बात।
और कभी-कभी तो इन पे इतने डेटा है, मतलब आप देखिएगा इनके नाम से पूरा पड़ा हुआ प्ले लिस्ट में, कहाँ कहाँ से लाते हैं सारे एकदम कंठस्थ है।
<laughs>
जैसे मैं समझता हूँ स्वामी विवेकानंद के बाद में इनकी मेमोरी इतनी शार्प है, मतलब और कोई मुझे मिला नहीं अभी तक। चलिए आदरणीय
बहुत बढ़िया सर।
बहुत बहुत धन्यवाद आदरणीय Arvind Sharma जी, और आपका बहुत धन्यवाद है Vageesh Sharma जी, आज आपने बहुत सुंदर 10 सूत्र जीवन के बताए, आस और विश्वास के 10 सूत्र। इनफैक्ट हमारा जीवन सूत्रों पे लटका रहता है, पूरा संसार पूरा ब्रह्मांड सूत्रों पे लटका हुआ है। अब कितना हम लोग एडजस्ट कर पाते हैं कितना नहीं, ये हम पे ही डिपेंड करता है, और ये सब कुछ अपनी सोच पे ही है। वास्तव में हम लोग के हाथ में कुछ भी नहीं है। जैसे कहा जाए कि हम लोग इसकी ये भी कर ले वो भी कर ले, ब्रह्मांड में इतनी ताकतें हैं, इतनी फोर्सेस हैं, कौन फोर्स किसको कहाँ पे कैसे मैनेज कर रही है, कैसे बैलेंस कर रही है।
अपने कंट्रोल में कुछ नहीं है। कंट्रोल में सिर्फ इतना है कि जो कुछ हो रहा है उसको एक ऑन लुकर की तरह देखें, एक जिसे कहते हैं ना बाहर चलचित्र के तरीके आप चुपचाप बैठे देखते रहिए पिक्चर, और जो कुछ हो रहा है उसको बर्दाश्त करिए और अपने सोच को उसके हिसाब से एडजस्ट करिए। क्योंकि आपने जितने भी सूत्र थे डूज एंड डोंट्स जैसे लाइफ के होते हैं, और ये भी बताया उतार चढ़ाव, जैसे हार्ट लाइन है, अगर ईसीजी फ्लैट हो जाए तो इज़ ए डेड पर्सन, तो फ्लैट तो हम लोग करना ही नहीं, जैसे उतार आ रहा तो हमको उतार के साथ चलना, चढ़ाव आ रहा तो चढ़ाव के साथ चलना। We have to make the adjustment with the life, और उसमें एडजस्टमेंट करने के लिए अपने आप को किस तरह से तैयारी करनी है वो आज आपने बताया। और ये वाकई में अगर इन सूत्रों का अच्छी तरह से मनन करके उनका पालन करें तो जिंदगी जीनी आसान हो जाएगी। जैसे गोकुल मुंद्रा साहब ने भी कहा कि दिस आर्ट ऑफ लाइफ, जीवन को कैसे जिया जाता है ये आज आपने बताया, और जिंदगी को कितनी आसानी से जिया जाए, क्योंकि जो हो रहा है वो हो रहा है और जो होना है वो होना है, जिस पे हमारा नियंत्रण नहीं है वो नहीं है। और वाकई में किसी चीज पे अपना नियंत्रण नहीं। मैं आज अभी बैठा हूँ बैठा हूँ, हो सकता है कल नहीं हूँ, परसों रहूं नहीं हूँ, you never know. बैठे बैठे कोई आ जाए, कोई बात हो जाए, एकदम से उठ के जाना पड़े, कोई इमरजेंसी हो जाए, कुछ हो जाए, तो किसी चीज पे अपना, लेकिन उसके साथ हमको किस तरीके से एडजस्टमेंट करने, किस तरीके से अपने आप को ढालना है, किस तरीके से अपने आप को तैयार करना है, वो बहुत जरूरी होता है। और नए साल में आपने बता दिया हम लोग को साल भर कैसे चलना है या अगले सालों में भी ऐसे चलना है। <laughs> तो इट वाज, आप पढ़ते हो, आपने पढ़ा हिंदुस्तान टाइम्स में, आपने बड़ी ऑनेस्टली इस चीज को भी बता दिया कि आपने हिंदुस्तान टाइम्स अखबार भी आपने दिखाई कि उसमें ये सारे सूत्र लिखे थे, आस और विश्वास के दस सूत्र। बहुत सुंदर है कि आप अध्ययन करते हो और उस अध्ययन में जो आपको अच्छा लगता है उसको आप दूसरों के साथ बांटने में आपको आप कहना चाहिए गर्वित महसूस करते हैं, और आपको लगता है कि सबके साथ बांटें तो जिन जिन को उससे फायदा होना है तो वो जरूर हो। ये आपकी बड़ी अच्छाई है। अध्ययन आप करते हैं, सभी लोग आपके इस अध्ययन का भी उन्होंने बता भी दिया कि आपकी मेमोरी भी एकदम विवेकानंद जी के बाद आपकी मेमोरी दिखाई दी अरुण शर्मा जी को। तो इट वाज, हम लोग भी इस चीज को मानते हैं कि जब आप बोलना शुरू कर देते तो आप ना दाएं देखते ना बाएं, बस सामने कैमरे को देखा और बोलना शुरू कर दिया। कहाँ से डेटा लाते, कहाँ से फैक्ट्स लाते, तो अध्ययन करते रहिए। अध्ययन सब लोग करते हैं और करना बहुत आवश्यक है। और अध्ययन करते रहेंगे तभी उसमें कुछ ऐसी चीजें मिलेंगी जो हम लोग दूसरों के साथ बांट सके, उनके जीवन को भी अच्छा कर सके। ये बांटना और सबको बताना अपनी, और जो आपने पहला पहला सूत्र बताया ना सजगता, ये आपकी सजगता ही है जो आपने अखबार में पढ़ा, वरना तो कई लोग देखते अच्छा ये टॉपिक है छोड़ो यार, देखते कोई अच्छा लड़ाई झगड़े की या कोई कोई मर्डर की खबर है उसको देख लें, कोई इंटरनेशनल की राजनीति है उसको देख लें, लेकिन आपने उन खबरों को छोड़ के अपनी चारों तरफ के सजग रहते हुए अखबार में उस टॉपिक को देखा जो आपके लिए लाभदायक था और आपके साथ ही हम लोग के लिए भी लाभदायक था। ये अच्छा ये गुण है जो कहना चाहिए जीवन जीने के एक आर्ट ऑफ लाइफ है, जिससे कि आप सिर्फ अपना ही भला नहीं किया आपने, बाकी लोगों का भी भला किया, ये बहुत अच्छी बात है। और हम तो चाहते हैं आप ऐसे ही सजग बने रहें और कुछ ना कुछ ढूंढते रहें। और अगली एपिसोड के लिए तो आपने खुद ही एक सूत्र दे दिया विक्रमादित्य जी का, इस बार अगली बार जो होगा उसका तो मुझे को लगता है वो जो स्लोगन भी आ गया सिंहासन बत्तीसी, वही आप बताएंगे सिंहासन बत्तीसी क्या होता है, तो उसका जो हेडिंग होगी यही होगी। तो <laughs> we are, we are waiting for that also कि सिंहासन बत्तीसी के साथ भी आप इसी तरीके कुछ गुणवत्ता वाले सूत्र बताएंगे, इससे जीवन को और आसानी से जिया जा सके। आपके आज के एपिसोड के लिए, आज के उद्बोधन के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप आगे ही हम लोग के साथ इसी तरीके से हम लोग का जीवन सरल बनाते हैं। Thank you.
Thank you sir, thank you.
मैं तो जैसे कहता ना, what happened is not important, how to react is the most important. घटना का होना इंपॉर्टेंट नहीं है, हम रिएक्ट कैसे करते हैं वो इंपॉर्टेंट है ना, क्योंकि एक ही घटना को लोग चार तरीके से रिएक्ट कर देते हैं ना। चलिए साहब, धन्यवाद आदरणीय नैब साहब, धन्यवाद आदरणीय Vageesh Sharma जी, आपने समय निकाल के समय दिया। जैसा कि एक विचार के साथ और तीन बार ओम के साथ अपनी बात को समाप्त करते हैं। आज का विचार, जब संकट आता है तो अक्सर हम धैर्य खोने लगते हैं। जब संकट आता है तो हम अक्सर धैर्य खोने लगते हैं, हार मानने लगते हैं, लेकिन मत भूलिए कि अपने आत्मबल से इंसान बड़ी से बड़ी समस्या के दौर से बाहर निकल सकता है।
वही आपने भी कहा ना अभी रिएक्शन, how you react, तो जिस वक्त मुसीबत आती है तो हमारा रिएक्शन क्या होता है, कहाँ, तो एग्जैक्टली वही आपका सूत्र है आज आपका आज विचार वही है, बहुत सुंदर।
अभी अगली लाइन भी है इसमें, अभी इंटरवेल हुआ है।
<laughs> माफी।
जीवन कभी आसान नहीं होता, जीवन कभी आसान नहीं होता, उतार चढ़ाव स्वाभाविक रूप से आते जाते हैं। जीवन कभी आसान नहीं होता, उतार चढ़ाव स्वाभाविक रूप से आते जाते हैं, लेकिन आपका आत्मबल बड़े से बड़े भंवर से आपको आसानी से पार लगा सकता है। लेकिन आपका आत्मबल बड़े से बड़े भंवर को से आपको आसानी से पार लगा सकता है। आइए तीन बार हम पहचान करते हैं।
ओ,
ओम
ओ, ओ,
शांत,
शांति
शांति।
शांत,
शांति शांति
शांति
शांत।
शांति।
शांति।
शांति। प्रणाम।
सबको प्रणाम, सबका बहुत बहुत धन्यवाद।
प्रणाम।
द्यौः शान्तिरन्तरिक्षं शान्तिः पृथिवी शान्तिरापः शान्तिरोषधयः शान्तिः वनस्पतयः शान्तिर्विश्वे देवाः शान्तिर्ब्रह्म शान्तिः सर्वं शान्तिः शान्तिरेव शान्तिः सा मा शान्तिरेधि। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः।